नमस्ते। अभी दर्शनों के बारे में आज हम परिचय लेंगे। सबसे पहला जो दर्शन छह दर्शनों में से है, जिसकी प्रक्रिया को लेकर और दर्शन हम विशेष रूप से पढ़ सकते हैं, अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं। आयुर्वेद को भी हमको यदि पढ़ना है तो उसकी जो टर्मिनोलॉजी है, वो टर्मिनोलॉजी सीखने के लिए हमको वैशेषिक दर्शन की आवश्यकता रहती है। उसका नाम है वैशेषिक दर्शन। दूसरा दर्शन का नाम है न्याय दर्शन। ये दो दर्शन बेसिक है। उसके बाद जो दर्शन चालू होते हैं उसमें ये प्रोसेस के ऊपर की सब प्रोसेस आती है। तो इसके लिए वो सब प्रोसेस को समझने के लिए हमको जो रोज़ बरोज़ जिससे हम कांटेक्ट में आते हैं, जो स्तर पर हम समझ सकते हैं, वो स्तर पर जो बात बताई है वो वैशेषिक दर्शन में और न्याय दर्शन में बताई गई है। तो आज का जो वीडियो है ये वो परिचय सेशन में है वैशेषिक दर्शन। देखते हैं चलिए वैशेषिक दर्शन की बात। वैशेषिक दर्शन के कर्ता कणाद मुनि है। कणाद का अर्थ कण और अत्ति माने खाने वाला, कण को खाने वाला, कणम अत्ति इति कणादः, कण को भक्षण करने वाला। इसके लिए दूसरा नाम उसका कणभक्ष भी है, कणभक्ष पक्ष। ऐसा दूसरे वेदांत में जब अलग-अलग व्याख्याकार उसके बारे में बताते हैं तो ये बताते हैं कि ये कणभक्ष का मत है, कणभक्ष पक्ष है। तो कण को खाते थे। उसके लिए किंवदंती ये है कि जैसे दिन में सब लोग खेत पर काम करते थे और फिर सब लोग बचता था तो कण गिरते थे, ऐसे ही वो गिरा गिरते हुए कण को उसको चुन चुन कर वो ले लेते थे और उसी के ऊपर अपना निर्वाह करते थे। उसका मतलब ये है कि एकदम उसकी निर्दोष आजीविका थी, वो किसी के ऊपर भी निर्भर नहीं थे। एक अति उत्तम व्यक्तित्व जो कहा जाए, जो सृष्टि में कम से कम जो ग्रहण करे और ज़्यादा से ज़्यादा दे, तो कणाद ऐसे थे जो गिरे हुए कण है उसको चुन चुन कर लेते थे ताकि अपने लिए उस यू जो उसका उपयोग ना हो, जो दूसरे के लिए उपयोग हो, दूसरे के लिए जो वेस्ट है उसका उपयोग करके वो स्वयं का जीवन चलाते थे। तो इसके लिए उसका नाम कणाद पड़ा है। दूसरा, वो दिन भर चिंतन करते थे, क्योंकि ये दर्शन जो वैशेषिक दर्शन की बात कर रहे हैं वो विचार का शास्त्र है। विचार हम एक दिन में बीस हजार से चौबीस हजार तक करते हैं, ऐसा आज का साइंस बताता है। आज का साइंस जो भी बताता है उसमें आंशिक तथ्य तो है ही, इतने विचार हम अवश्य करते हैं। लेकिन जब हम सत्व प्रवृत्ति के होते हैं तो विचार अलग होते हैं, हम रज प्रवृत्ति के होते हैं तो विचार बहुत ज़्यादा होते हैं, तो ये भी फर्क रहता है। तो इतने विचार करने पर भी हम विचार को कैसे किया जाए वो शास्त्र नहीं जानते। बचपन में एक साल से थे तभी हम शेख चिल्ली के जैसे विचार करते थे कि मेरा ये हो जाए, वो हो जाए, हो जाए, मैं बड़ा हो जाऊँ, मैं बड़ा हो जाऊँ। और आज भी ऐसे ही विचार करते थे। तब विचार करते थे हम शरीर से बड़े हो जाए, अब हम करते हैं कि मैं ईगो से बड़ा हो जाऊँ, मेरा मकान बड़ा हो जाए, अब कुछ मेरा बड़ा हो जाए। अब मैं तो बड़ा हो गया, छः फीट का हो गया, पाँच फीट का हो गया। अब मैं बचपन में हम ये विचार करते थे कि मैं बड़ा हो जाऊं, वहां पर मैं ऊंचक लूँ, कोई वस्तु को आम लूँ, बस वही एक ध्येय था कि मैं आ, ये व्यक्ति है, ये इतना है तो ये व्यक्ति इसको आसानी से कैच कर सकता है, ले सकता है, और मैं इतना बड़ा बन जाऊँ ताकि मैं वस्तु को ले सकूँ। हम इतने बड़े बन गए। लेकिन आज हमारा है कि अब मेरा मकान बड़ा हो जाए, अब मेरी गाड़ी बड़ी हो जाए, अब मेरा, मेरी एक ख्याति हो जाए। तो वैशेषिक दर्शन ये सिखाता है कि ये विचार नहीं है। विचार जो सूक्ष्मता से आप कोई तत्व का कर, करते हो वो विचार है। तो विचार का पूरा एक शास्त्र दिया गया जिसको नाम दिया गया वैशेषिक। अब वो विचार में जो सूक्ष्म तत्व है वो है विशेष, उसी के दर्शन नाम पर से ये नाम पड़ा है वैशेषिक दर्शन। चलिए देखते हैं विशेष क्या है, समझाते हैं। जब ये वस्तु ये वस्तु अलग है, दो वस्तु हमने ली, एक घड़ा लिया, एक दूसरा घड़ा लिया। मैं वैशेषिक दर्शन की बात करूंगा तब ये घड़ा बीच में आएगा, क्योंकि वो घड़े का उदाहरण देंगे बार बार। एक घड़ा लिया, घट उसको कहेंगे, एक कपड़ा उसको पट कहेंगे। घड़ा घट पट, तो घड़ा अर्थात घड़ा, पट अर्थात कपड़ा। तो ये दोनों अलग अलग क्यों है? या दो घड़े ही लिए, ये घड़ा ये घड़ा दोनों अलग अलग क्यों है? ये फूट जाता है तो भी ये ये साबुत रहता है, ये फूट जाता है ये साबुत रहता है। ये कहीं अमेरिका ले जा सकते हैं, भारत में रहता है, दोनों अलग अलग है, दोनों की आइडेंटिटी अलग अलग है, क्यों अलग अलग है? तो जब हमने देखा कि ये दोनों अलग अलग क्यों है, क्योंकि उसके पार्ट्स अलग अलग है, वो अलग अलग अवयवों से बने हैं। इसके कोई अलग अवयव थे जो काले रंग के थे, जो काली मिट्टी थी, इसकी लाल मिट्टी थी, या दोनों की भी लाल मिट्टी थी तो भी दोनों अलग अलग थी। तो दोनों को अलग करने वाला कौन है? उसके पार्ट से। वो दोनों अलग अलग क्यों घड़ा? क्योंकि उसके पार्ट्स दोनों के अलग अलग है। वो अलग अलग क्यों है? क्योंकि उसके पार्ट्स अलग अलग है। वो अलग अलग क्यों है? उसके पार्ट्स अलग अलग है। अब प्रश्न ये आता है कि आप एंड तक पहुंच जाओ तो ये घड़े की शुरुआत कहां से होती है? तो वैशेषिक दर्शन ये बताता है इसकी शुरुआत कण से होती है, अणु से होती है, पीलू से होती है। पीलू अर्थात परमाणु। तो छोटा बिल्कुल कण जिसका हिस्सा न हो सके, जिसका कोई पार्ट न हो सके, तो वो कहते हैं हम अंतिम उसका भाग, उसको कहते हैं परम अणु। अणु तो सब है, लेकिन परम अणु जिसके बाद कोई अणु नहीं है उसको क्या कहते हैं? परम अणु। दोनों को मिला दिया, क्या हो गया? परमाणु। हम कहते हैं ना परम पूज्य, अर्थात जिसके बाद कोई पूज्य नहीं है। सबसे पूज्य कौन? तो परम पूज्य, परम आदरणीय। उसी तरह से परम अणु, तो हम बोलते हैं परमाणु परमाणु, लेकिन हमको पता नहीं कि परमाणु शब्द क्या बताता है। तो ये परम अणु का जो कंसेप्ट देने वाले पहले ऋषि है वो कणाद है। तो उन्होंने बताया कि एक पार्ट ऐसा रह जाएगा कि जो जिसका आप जिसको आप डिपार्ट नहीं कर सकते, जिसका आप खंड नहीं कर सकते, जिसको तोड़ नहीं सकते हैं, तो वो एंड पार्ट जो रहा वो दिखने वाला नहीं है। तो नहीं दिखने वाला जो पार्ट रहा वो परमाणु है। अब वो परमाणु एक लिया और दूसरा, वो दोनों अलग अलग क्यों है? अब ये नहीं कह सकते उसके पार्ट अलग अलग है, क्यों? क्योंकि उसके पार्ट ही नहीं है। तो फिर दोनों में क्या है? तो कणाद मुनि बताते हैं दोनों में कुछ ऐसा विशेष है, कुछ ऐसा विशेष है जिसका नाम विशेष दिया उन्होंने। ये विशेष उसमें होने के कारण वो दोनों अलग अलग है। इसके लिए वो विशेष को मानते हैं जो परमाणु में रहते हैं या नित्य द्रव्यों में रहते हैं। नित्य द्रव्य वृत्तयः विशेषास्तु अनंता एव, ये तर्क संग्रह की पंक्ति में आप पढ़ सकते हैं, लेकिन आसानी से समझने में आपको आसानी रहेगी कि वो नित्य द्रव्यों में रहते हैं। पहले परमाणु में सिद्ध किया, इसमें कुछ विशेष है, इसमें कुछ विशेष है, सब जगह लागू हो गया। कहां पर? नित्य द्रव्यों पर, क्योंकि नित्य जो जो है, आकाश है, काल है, दिशा है, आत्मा है, मन है, वो नित्य द्रव्य माने गए हैं। उसके भी पार्ट नहीं होते हैं, क्योंकि जिसके पार्ट होंगे वो टूटेंगे और जो टूटेगा वो अनित्य होगा। इसके लिए नित्य द्रव्य कोई भी बताए कि कोई नित्य है तो उसके पार्ट नहीं होंगे, वो उसके कोई अवयवी नहीं होंगे। तो उसमें कौन सा होगा उसको अलग करने वाला? विशेष नाम का एक पदार्थ होगा। उस विशेष के नाम से ही दर्शन का नाम पड़ा वैशेषिक दर्शन। आपको समझ में आ गया कैसे दर्शन का नाम पड़ा वैशेषिक दर्शन। अब कणाद मुनि ने चिंतन धारा दिन भर वो चिंतन किया, विचार किया कि पदार्थ का कितने तक, जैसे एक साइंटिस्ट बैठता है और सोचता रहता है पदार्थ के बारे में, उसी तरह से कणाद मुनि पूरे दिन बैठते रहते थे और रात होते ही दूसरे लोग जब सो जाते थे तब वो निकलते थे अपना कुछ आहार लेने के लिए, अपने कुछ काम करने के लिए। तो रात को काम करते थे, दिन में पूरे दिन चिंतन करते थे। एक सिंबॉलिक है, वो बताते हैं कि लोग जिसके बारे में बिल्कुल सोए हुए हैं, लोग जिसके बारे में बिल्कुल सोए हैं, तत्व विचार के बारे में, अध्यात्म के बारे में, सूक्ष्म विचार के बारे में, इसमें वो जगते थे। और लोग जिस पर जगते थे संसार की माया में, दौड़ धूप पर, ख्याति के लिए, अपने मकान बनाने के लिए, अपना कुछ हो जाए इसके लिए, उसमें वो सोते थे। इसके लिए इसको ध्यान में रखते हुए उसको एक और नाम मिला है वैशेषिक दर्शन को, उसका नाम है उलूक दर्शन। उल्लूक अर्थात उल्लू को पता है आपको, उल्लू वो रात को जगता है और दिन में सोता है। तो जब सो लोग सो जाते हैं तो वो जागता है, जब वो लोग जग जाते हैं तो वो सो जाता है। तो गीता का जो श्लोक है, या निशा सर्वभूतानां तस्यां जागर्ति संयमी, जो लोग सोते हैं, या निशा सर्वभूतानां तस्यां जागृति संयमी, यस्यां जागृति भूतानि सा निशा पश्यतो मुनेः। जिसमें लोग सो जाते हैं उसमें वो जगता है। इसका मतलब ये नहीं है कि गीताकार यहाँ पर कोई वॉचमैन की, चौकीदार की बात कर रहे हैं, नहीं तो हमको यही लगेगा कि दिन भर जो सोते हैं और वो जगता है स्थित प्रज्ञ है, तो आप चौकीदार को देखोगे तो आपको लगेगा आ ये स्थित प्रज्ञ है, क्योंकि गीता ये बताती है दूसरे अध्याय में सांख्य योग में, गीताकार ये ऋषि की बात कर रहे हैं कि जो चीज़ों में लोग सोते हैं वो चीज़ों में वो जगता है, और जो चीज़ों में लोग जगते हैं, होशियार रहते हैं व्यवहार में, उसमें वो सो जाता है, क्योंकि उसको पता है इधर का गंवाना कुछ गंवाना नहीं है, और इधर का कोई प्राप्त करना बहुत बड़ी प्राप्ति भी नहीं है। तो ये वैशेषिक दर्शन बताता है विचार का परिपाक। तो ये विशेष के पदार्थ के बारे में जाना, उसके संबंधित जो दर्शन हुआ उसका नाम वैशेषिक दर्शन पड़ा, उसके कर्ता हुए कणाद। अब एक दूसरी बात, कणाद का जन्म गुजरात में ही हुआ, प्रभास पाटन पर। यहाँ पर ये सोमनाथ के आगे एक जगह है जहाँ कृष्ण भगवान का देहोत्सर्ग हुआ है, वो एक बार आप जाइएगा, वो बहुत अच्छी जगह है। वहाँ पर आज के इतिहास को मान्य करते हुए लगभग लगभग ईसा के पूर्व 1500 के साल पहले हुए, तो लगभग आज से 3500 साल हो गए उनको होते हुए। ये एक मत है, ये मत को लेकर हम आगे जा रहे हैं। तो इससे प्रभास पाटन में वो जन्मे, अर्थात गुजरात में वो जन्मे, गुजरात में ही रहे वो बहुत सालों तक, और उसके बाद उन्होंने ये ग्रंथ की वैशेषिक दर्शन की रचना की। उसकी रचना में वैशेषिक सूत्र मुख्य है और एक दर्शन एक सूत्र के रूप में लिखा गया है। तो आज हम केवल इतना जानेंगे कि वैशेषिक सूत्र उसकी, उनकी मुख्य रचना है। उसके बाद बहुत सारी रचनाएं हुई है, लेकिन वो फिर हम कभी वीडियोस में देखेंगे। लेकिन आज वैशेषिक दर्शन के लिए इतना पर्याप्त है। विशेष नाम का एक पदार्थ मानते हैं, उसी के नाम पर वो वैशेषिक दर्शन पड़ा है। आगे के वीडियो में वैशेषिक दर्शन क्या मानता है और किस तरह से वो चिंतन करता है, उसके बारे में हम थोड़ा बहुत देखेंगे, जानेंगे। नमस्कार।